जन्वरी 2022 में सट्टिला एकदशी की संपून जानकारी संपून पूजाविधी व उपाए सट्टिला एकदशी जिसे तिला या सट्टिला एकदशी के नाम से भी जाना जाता है इस दिन तिल का तिलक लगाना बेहधी शुब माना जाता है सटिला एकदशी रहेगा 28 जनवरी 2022 दिन सुक्रवार को कृष्णपक्ष एकदशी 21 तीथी प्रारंब होगी 28 जनवरी 2022 को मध्य रात्री 2 बच के 16 मिनट पे 21 तीथी शमापत होगी 28 जनवरी 2022 को रात्री 11 बच के 35 मिनट पे 29 जन्वरी को पारड समय रहेगा 7 बज की 11 मिनट से लेके 9 बज के 20 मिनट सुबा पारड दीथी के दिन 12 बशी शमाप्त होने का समय रहेगा 8 बज की 37 मिनट सट्टिला एकदशी के वरत से सभी पापों का नाश होता है इसने निम्न लिखित समागरी की जरुवत पढ़ती है जैसे सिर्विष्णुजी का चित्रत्व मूर्ती पुष्प, पुष्प माला, नारियल, बेर, सुपारी, रितुफल, धूब, दीप, घी पंचाम, रित, दूद, कच्चा, दूद, दही, घी सहद, शक्कर का मिस्रड, अक्षद, तुलसी दल, चंदन, लाल अनार, आवला, लॉंग, मिस्ठान, तिल से बने हुए, गोबर की पिंडी 108, तिल तथा कपाश मिस्रित सट्टिला एकादशी उरत में भगवान विष्णु की पूजा की जाती है इस दिन तिल का प्रयोग छह तरीकों से किया जाता है सबी एकादशी की तरह सट्टिला एकादशी उरत के नियम भी दस्मी तीथी से ही आरम्भ हो जाते हैं इसलिए दस्मी तीथी को दूसरे प्रहर के भोजन के पश्चात कुछ ना खाएं दस्मी के दिन सबसे पहले गाय के गूबर में तिल मिलाकर 108 उपले बना ले एकदशी व्रत संकल्प के समय इनी उपलों का उप्योग से स्री हरी विश्नु की पूजा करे सट्तिला एकदशी के दिन ब्रह्मा मूर्त में उठकर तिल के इसनान आदी से निवरित होकर शाफ वस्त्र धारण करे श्री हरी विश्नु का इस्मरण करे व्रत का संकल्पले घर के मंदीर में श्री हरी विश्नु की मूर्ती या फोटो के सामने गंगा जल में तिल मिलाकर तस्वीर समय चारो तरब छीटे मारे भगवान विश्णु को पंचा अमरित में तिल मिलाकर इसनान कराए घटित स्थापना करे इसके बाद देशी घी का दीपक जलाए भगवान विश्णु की प्रतिमय या फोटो को वस्तर पहनाए पूजा के दोरान भगवान को दूब दीप नैवध्य आधी चड़ाए फूल अरपित करे उड़दवा तुलसी वा फलो का भोग लगाए सटिला एकदशी के दिन काले तिल का दान का बड़ा महत्व है अन्न तिल आधी दान करने से आरोग जीवन वा धन्धान्य में व्रिद्धी होती है साम के समय भगवान विश्णु का पूजन कर उन्हें तिल का तिलक लगाए फिर पांच मुठी तिल लेकर 108 बार ओम नमो भगवते वाशु देवाय मंत्र का जाप करे सक्तिला एकदशी की वरत कथा भी सुने भगवान विश्णु की प्रिय तुलसी के समीब घी का दीपक जलाए हो सके तो तिल की आहूती दे रात में किर्तन करे इसी के साथ भगवान से किसी प्रकार से हुई गलती के लिए छमा मांगे एकदशी की अगले दिन यानि द्वादशी तीथी पर सुबह जल्दी इसनान करे भोजन बना कर भगवान विश्णु को भोग लगाए उसके बाद जरूरत मन या फिर ब्रामडों को भोजन कराए भोजन में तिल से बने हुए किसी चीज को जरूर सामिल करे फिर दक्षिडा दे तिल का दान करे इसके बाद वरत खोले भवजन करवाने के पश्चाद दान दक्षिडा दे कर विदा करे तत पश्चाद स्वयम भोजन ग्रहन करे छे तरसे तिल का प्रयोग करने से अक्षे पूर्ण की प्राप्ती होती है और हर जन्म में उसका फल मिलता है एक अदस्ती का उपुवास रखने और बिना वरत वाले भी इस दिन तिल के 6 प्रकार के प्रयोक को कर सकते हैं जल में तिल डाल कर इसनान करना तिल का उप्टन करना चाहिए जिस पानी को आप पीते हैं उसमें तिल का प्रयोग करें तिल का दान वा तिल के लड़ूओं का दान करें इस पवित्र दिन पर तिल का हवन भी करें तिल का तिलक लगाना सट्टिला एकदशी की दिन किये जाने वाले कुछ खास उपाए एकदशी की साम तुलसी के सामने गाय के घी का दीपक लगाए ओम नमो भगवते वाशु देवाय मंत्र बोलते हुए तुलसी की ग्यारा प्रक्रीमा करे इससे घर में शुक्षान्ती बनी रहती है संकट कभी नहीं आता एकदशी पर भगवान विश्णु को पीले फूल अर्पित करें इससे हर मनो कामना पूरी होती है एकदशी पर भगवान विश्णु को खीर में तुलसी के पत्ते डाल कर भोग लगाए इससे घर में शांती बनी रहती है एकदसी पर पीले रंग के कपड़े फल अनाज भगवान विश्नु को अर्पित करे बाद में यह सब चीजे गरीबों को दान दे दे एकदसी पर पीपल के वरिक्षपल जड़ चड़ा है पीपल में भगवान विश्नु का वास माना जाता है इसे करजसे मुक्ती मिलती है